चंद्रयान 3 मिशन की एतिहासिक काम्याभी के बाद इसरों ने सुमवार को श्री हरी कोटा अंतरिक्षियान से 2 सितंबर को सुभ़े 11 बचकर 50 मिनट पर सूर्य का अध्यन करने के लिए आदिते L1 अंतरिक्षियान लॉंच करने की गोशना की ये मिशन सूर्य की सताह पर होने अधिते L1 प्रिथवी से सूर्य की तरफ 15 लाख किलो मेटर तक जाएगा और सूर्य का अध्यन करेगा ये सूर्य प्रिथवी लेग्रेंज पॉइंट पर रहकर उसके चक्कर लगाएगा लेग्रेंज पॉइंट की खासियत की वज़े से आदिते L1 को इंधन के मावले में काफी सहूलियत मरहेगी आदिते L1 मिशन सूरज में होने वाली अलग-अलग तरह की हलचलों के अध्यन के लिए साथ पे लोड लेकर जाएगा The solar wind and then the core burning all are emanating a lot of things to the they are coming towards the earth and towards the galaxy now because we are protected by the atmosphere these are not reaching the earth mother earth so we thought if you want to really understand the system and its real merit or dangers involved you have to go out of this and then try to face it that is the design of this system so we are going out of the atmospheric condition and then we are going to place it in a place called L1 which is a lagrange of the meridian इस्त्रों के अनुसार आदिते L1 राश्ट्रे संस्थानों की भागिदारी वाली पूरी तरह स्वदेशी कोशिश है अंत्रिक्ष एजिंसी ने सोशल मीडिया पोस्ट में कहा कि अंत्रिक्ष यान को PSLV C-57 रॉकेट से लॉंच किया जाएगा